हेलो फ्रेंड्स, welcome है आपका हमारे ऑफिशियल यूट्यूब चैनल में। मैं हूं अनामिका सिंह और जैसे कि आपको पता है 500 क्वेश्चन की एक सीरीज चल रही है मध्य प्रदेश जेल प्रहरी की, और hindi के हम इसमें कुछ क्वेश्चंस डिस्कस कर रहे हैं और आज इसकी फिफ्थ क्लास है। I hope आपने इसकी पहले की क्लास देख ली हो, यदि नहीं देखी है तो कोई बात नहीं, आप प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हैं। और जो भी स्टूडेंट्स फर्स्ट टाइम चैनल के साथ जुड़े हैं और वो जेल प्रहरी की तैयारी कर रहे हैं और hindi की सीरीज़ को कंटिन्यू रखना चाहते हैं तो आप हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, बेल आइकन को भी प्रेस करें ताकि ये जो वीडियोस अपलोड होती हैं जेल प्रहरी की वो सारी वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। ठीक है, तो हम, मैंने एक सीरीज स्टार्ट की थी 500 क्वेश्चन की, आज इसकी फिफ्थ क्लास हमें देखना है। हम डेली 30 क्वेश्चन डिस्कस करते हैं इसमें। तो चलिए आज का फर्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। और फर्स्ट क्वेश्चन देखने के पहले हर सेशन के एंड में मैं जो क्वेश्चन पूछती हूँ तो चलो पहले उसका आंसर भी देख लेते हैं हम। नासिक के व्यंजन होते हैं, नासिक के व्यंजन कौन से होते हैं हमें यहाँ पर बताना है। पंचमाक्षर, प्रथमाक्षर, तृतीयाक्षर या कोई नहीं। तो आप सभी ने इसका आंसर भी दिया था और सही आंसर दिया था जो कि था पंचमाक्षर, जो नाक से उच्चारित होते हैं वो वाले व्यंजन पूछे थे इसमें, है ना। तो वह सारे व्यंजन किसके अंतर्गत आते हैं? वह प्र-, पंचमाक्षर के अंतर्गत आते हैं। आप सभी ने सही आंसर दिया था। चलिए अब आज का सेशन स्टार्ट करते हैं। 120 क्वेश्चन कंप्लीट हो गए हैं 500 में से, 121 से आज हम स्टार्ट करेंगे। किसमें स्व उपसर्ग नहीं है? स्वतंत्र, स्वयंवर, स्वराज्य या स्वदेश। अच्छा, उपसर्ग क्या होते हैं? तो ये तो आपको पता होगा कि उपसर्ग शब्द के आगे लगते हैं। अब इसमें पूछा है कि स्व उपसर्ग किसमें नहीं है, तो चारों ऑप्शन यदि हम पढ़ेंगे तो इसका आंसर है स्वयंवर। स्वयंवर में स्व उपसर्ग नहीं है, बाकी स्वतंत्र, स्वराज्य, स्वदेश में स्व उपसर्ग है। ठीक है, चलो क्वेश्चन नंबर सेकंड मतलब 122 की तरफ आते हैं। 122 नंबर का क्वेश्चन देखेंगे। सम उपसर्ग नहीं है। अभी लास्ट क्वेश्चन में हमसे पूछा था स्व उपसर्ग नहीं है, अब हमसे पूछा है सम उपसर्ग नहीं है। तो ऑप्शन है समतल, समकोण, स-, सशर्त और समकक्ष। देखो सम का पूछा है और सम हमें कहाँ नहीं दिख रहा है, तो सम हमें नहीं दिख रहा है सशर्त में। बाकी समतल में भी सम है, समकोण में सम उपसर्ग है, उसी प्रकार समकक्ष में भी सम उपसर्ग है, लेकिन सशर्त में सम उपसर्ग नहीं है, इसलिए इसका आंसर हो जाएगा स वाला यानी सी नंबर का। ठीक है, 123 की तरफ आते हैं। 123 नंबर, राजपुताना में प्रत्यय है बड़ा आ, आना और ना या अ। ठीक है, तो राजपुताना में प्रत्यय कौन सा है? अच्छा, उपसर्ग शब्द के आगे लगते हैं और प्रत्यय कहाँ लगते हैं? तो प्रत्यय शब्द के पीछे लगते हैं। अब राजपुताना में है आना प्रत्यय, कौन सा प्रत्यय है इसमें? आना प्रत्यय है। राजपूत में आना प्रत्यय लगा है, इसलिए इसका आंसर हो जाएगा बी, आना।
124 देखते हैं अब हम 124 नंबर का प्रश्न है, परिहार में उपसर्ग है। परिहार में उपसर्ग क्या है? जो शब्द के आगे लगता है उपसर्ग, हमें परिहार में बताना है। तो परि, अ, पर या पा, तो इसमें उपसर्ग है आ नंबर पर जो ऑप्शन है परि, परिहार में परि उपसर्ग है। 125 नंबर का प्रश्न है हमारा, निम्न में से संस्कृत का उपसर्ग है प्रति, क, उन, कम। देखो जरूरी नहीं है कि वहाँ शब्द दिया रहे और आपको उपसर्ग और प्रत्यय ही पहचानना रहे। कई बार ऐसा होता है कि वो संस्कृत के, अरबी फारसी के, hindi के और अंग्रेजी के उपसर्ग पहचानने के लिए भी दे देते हैं, ठीक है। तो इसलिए थोड़ा आप ये मत सोचना कि हमें वो नहीं पढ़ना है, आपको थोड़े ना थोड़े बहुत याद भी करके रखने हैं कि संस्कृत के कौन से होते हैं, hindi के कौन से होते हैं, अरबी फारसी फारसी के कौन से और अंग्रेजी के कौन से हैं। उसी प्रकार जैसे ये प्रश्न पूछा है ना संस्कृत का उपसर्ग, तो इसका आंसर है प्रति। प्रति जो है वो संस्कृत का उपसर्ग है। प्रश्न नंबर 126 है, आसन और आसन्न शब्द युग्म का सही अर्थभेद। देखो ये भिन्नार्थक शब्द से एक प्रश्न पूछा है, mp si के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है क्योंकि mp si में इससे क्वेश्चन काफी बनते हैं। तो चलो अब हम इसे देख लेते हैं, आसन और आसन शब्द का जो सही अर्थ निकल रहा है यहाँ पर। ए ऑप्शन में दिया है बैठक और संकट, बी में दिया है बैठने की वस्तु और सुन्न हो जाना, सी में है बैठने की विधि या निकट आया हुआ, और डी में है सरल या सामने। तो इसका सही आंसर है सी वाला, बैठने की विधि या बैठने की विधि किसका हो जाएगा, आसन का, और आसन का मतलब क्या हो जाएगा, निकट आया हुआ। प्रश्न नंबर 127 है, लड्डू खाए जाते हैं वाक्य है। तो लड्डू खाए जाते हैं ये वाक्य क्या है, कर्तवाच्य, कर्मवाच्य, भाववाच्य या इनमें से कोई नहीं। तो लड्डू खाए जाते हैं यह है कर्मवाच्य। वाच्य जो है और ये जो ना ये टॉपिक का नाम होता है, और वाच्य तीन प्रकार के होते हैं, कर्तवाच्य, कर्मवाच्य और भाववाच्य। लड्डू खाए जाते हैं यहाँ पर कर्म की प्रधानता है, इसलिए यहाँ पर क्या हो जाएगा, कर्मवाच्य। प्रश्न नंबर 128 है, राम की गाय बहुत काली है, इस वाक्य में काली है तो काली क्या है, सर्वनाम, क्रिया, विशेषण या प्रतिविशेषण। इसमें काली है विशेषण। क्या है काली, तो इसमें काली है विशेषण। संज्ञा या सर्वनाम की विशेषता बताने वाला शब्द विशेषण कहलाता है, इसलिए इस वाक्य में काली क्या हो जाएगा, विशेषण। प्रश्न नंबर 129 है, प्रेक्षण शब्द बना है, प्रेक्षण किसके मेल से बना है? तो चार ऑप्शन हमारे सामने दिए गए हैं और प्रेक्षण का सही शब्द जो सही मेल है या सही संधि विच्छेद है वो होएगा ए ऑप्शन का प्राधन एकक्षण। क्या है वो, प्राधन एकक्षण। आते हैं प्रश्न नंबर 130 की तरफ, जिसे जीता ना जा सके अनंत, अगाध, आगेय या अजेय। तो जिसे जीता ना जा सके इसके लिए एक शब्द है अजेय।
आपके एग्जाम में मध्य प्रदेश जेल प्रहरी का जो पेपर होगा उसमें अनेक शब्दों के लिए एक शब्द, मुहावरे और विलोम शब्द, पर्यायवाची, इन सारे ही टॉपिक से एक एक दो दो नंबर का क्वेश्चन बनता है। तो ये सारे ही टॉपिक आपको कवर करने रहेंगे और इसी तरह से इसके क्वेश्चन बनते हैं। एक सौ इकतीस नंबर का प्रश्न है, स्त्री जो कविता रचती है उसे क्या कहते हैं? कवि, कवित्री, कुमारी या कर्मठ। तो वह स्त्री जो कविता रचती है उसे कहते हैं कवित्री। क्या कहते हैं उसे? कवित्री कहते हैं। और ये किस तरह से लिखा है, इसकी शुद्धि से क्वेश्चन बन जाता है, तो बिल्कुल ध्यान से इसको ध्यान में रखिएगा कि कवित्री को ऐसे ही लिखा जाता है। प्रश्न नंबर 132 की तरफ बढ़ते हैं, छीन का तद्भव है। देखो तत्सम और तद्भव एक टॉपिक का नाम होता है जो कि हर पेपर में आता ही है और एक से दो नंबर इससे भी पूछे जाते हैं। जैसे तत्सम शब्द पूर्ण रूप से संस्कृत का होता है और तद्भव क्या होता है, तो ये संस्कृत से परिवर्तित होकर हिंदी में रहते हैं इसके शब्द। और छीन शब्द छीन का तद्भव रूप पूछा है, यानी ये छीन क्या हो जाएगा, तत्सम हो जाएगा। अब इसका तद्भव क्या है, तो ऑप्शन है छेड़ना, झीना, छीन या छड़िक। तो इसका सही आंसर है सी वाला, छीन। छीड़ का तद्भव रूप है छीन। प्रश्न नंबर 133 की तरफ आते हैं, निम्नलिखित शब्दों में तत्सम शब्द है। अभी इससे पहले हमने तद्भव की पहचान की थी, अब हमें संस्कृत का शब्द यानी तत्सम शब्द ढूंढना है। ऑप्शन है चूर्ण, बच्चा, जन्म या काज। तो इसका सही आंसर है चूर्ण। चूर्ण शब्द क्या है, तत्सम शब्द है। देखो इसकी ना ट्रिक होती है, आपको रटना नहीं है, वरना आप बुक्स उठाओगे तो आपको काफ़ी सारे शब्द दिख जाएंगे, लेकिन हमें वो शब्द नहीं रटने रहते। तत्सम और तद्भव की पहचान के लिए काफ़ी सारे नियम है, जिसकी एक वीडियो भी मैंने बनाई थी, तो आप प्लेलिस्ट में जाके वो वीडियो ज़रूर देखिएगा, आपको काफ़ी हेल्प मिलेगी उस वीडियो से। प्रश्न नंबर 134 है, संप्रदान की विभक्ति है के लिए क, पर या ए। देखो ये कारक से प्रश्न पूछा गया है। हिंदी में कारक की संख्या आठ होती है, जिनमें से एक होता है संप्रदान कारक। और इसकी विभक्ति क्या है या कह सकते हैं इसका कारक चिन्ह क्या है, तो इसका कारक चिन्ह या विभक्ति है के लिए। संप्रदान की विभक्ति होती है के लिए, जहां किसी को कुछ दिया जाए या किसी के लिए कुछ किया जाए वहां होता है संप्रदान कारक। आते हैं प्रश्न नंबर 35 की तरफ, 135 की तरफ। सर्वनाम के कितने प्रकार हैं? 6, 4, 3, 2। तो सर्वनाम के 6 प्रकार होते हैं। कितने होते हैं? तो इसके 6 प्रकार होते हैं। ब्रह्मास्त्र का सही संधि विच्छेद है ब्रह्मादन अस्त्र। देखो चार तरीके से लिखे हैं, इसे चारों तरीके से ही आप पढ़िएगा। और इसका सही आंसर क्या है? तो इसका सही आंसर है ब्रह्मादन अस्त्र। जो ए ऑप्शन में ब्रह्मा लिखा है वो बिल्कुल सही लिखा है और यही इसका आंसर है, ब्रह्मास्त्र का सही संधि विच्छेद है।
आते हैं प्रश्न नंबर एक सौ सैंतीस की तरफ। आम्र का पर्यायवाची है सहकार, सौरभ, सौरभ, सेब या रसाल। तो आम्र का पर्यायवाची है रसाल। क्या है? तो आम्र का पर्यायवाची सहकार, सौरभ और सेब नहीं है, इसका पर्यायवाची है डी नंबर का जो ऑप्शन है रसाल। 138 नंबर का प्रश्न है, सर्प के लिए उपयुक्त शब्द नहीं है, भुजंग, व्याल, नाग या कनक। तो सर्प के लिए जो उपयुक्त शब्द नहीं है वो है कनक। कनक मतलब होता है धतुरा या सोना, है ना। ये सर्प के लिए शब्द नहीं है, इसलिए इसका आंसर हो गया, इस प्रश्न का आंसर हो जाएगा डी वाला कनक। बेइंसाफी में प्रयुक्त उपसर्ग है, तो बेइंसाफी में उपसर्ग क्या है? उपसर्ग जैसा कि मैंने अभी बताया थोड़ी देर पहले, जो शब्द के आगे लगता है उसे उपसर्ग कहते हैं। बे इन, बे या बे इन, क्या है इसमें से उपसर्ग? तो इसका आंसर है अ वाला, बेइंसाफ में उपसर्ग है बे। 140 नंबर का प्रश्न है, डिस्पैरिटी के लिए मानक हिंदी शब्द है। देखो ये प्रशासनिक शब्द शब्दावली से क्वेश्चन पूछा गया है, जो कि जेल प्रहरी में एक नंबर का क्वेश्चन आता है यहाँ से, है ना। तो इसके लिए मानक हिंदी का शब्द क्या होगा? निष्पादन, असमानता, विस्थापित या अधिवास। तो इसका आंसर है असमानता। डिस्पैरिटी के लिए मानक शब्द हिंदी में क्या होगा? असमानता। 141 नंबर का प्रश्न है, शब्द रचना के आधार पर बताइए कि कौन सा शब्द योगरूढ़ है? पवित्र, कुशल, विनिमय, जल। देखो नंबर नहीं डला है यहाँ पर, पर हमें पता तो है कि चार ऑप्शन दिए हैं और प्रश्न में पूछा है कि रचना के आधार पर बताइए योगरूढ़ क्या है। तो देखो योगरूढ़ शब्द वह होते हैं, देखो योग का मतलब क्या होता है? मिला हुआ। एक होता है रूढ़, एक होता है यौगिक और एक होता है योगरूढ़। योगरूढ़ में क्या होता है ना, तीसरे व्यक्ति की ओर संकेत किया जाता है, और यह कह सकते हैं जहां बहुव्रीहि समास के उदाहरण, वो सारे ही उदाहरण चले जाते हैं योगरूढ़ में। तो ऐसा कौन सा ऑप्शन है इसमें? ऑप्शन तो इसमें दिया है पवित्र, कुशल, विनिमय, जलज, और इसका सही आंसर है जलज, क्योंकि जलज का विग्रह होता है। जलज में समास है, बहुव्रीहि समास, और जलज का विग्रह होता है जल में जन्मा, और जल में जन्मा अर्थात तीसरा व्यक्ति कौन है? तो तीसरा व्यक्ति हो जाएगा कमल। तो जहां तीसरे व्यक्ति की बात की जाए, तीसरे व्यक्ति की ओर संकेत, तो वही होता है योगरूढ़, और योगरूढ़ में सारे ही बहुव्रीहि समास के उदाहरण आते हैं, इसलिए 141 का आंसर हो जाएगा डी वाला जलज। 142 नंबर पर आते हैं, ससुर शब्द का तत्सम रूप होगा। देखो ससुर शब्द तद्भव है और इसका तत्सम यानी संस्कृत रूप बताना है, तो चार ऑप्शन दिए हैं अलग अलग तरीके से यहाँ पर लिखा गया है, और ससुर का तत्सम रूप है श्वसुर। क्या है इसका तत्सम रूप? तो इसका तत्सम रूप है श्वसुर। 143 नंबर पर आते हैं, निम्नलिखित में रूढ़ शब्द कौन सा है? वाचनालय, समतल, विद्यालय या पशु। तो रूढ़ शब्द देखो वो होता है, जैसे मैंने अभी बोला ना कि तीन शब्द होते हैं रचना के आधार पर, रूढ़, यौगिक और योगरूढ़। योगरूढ़ हमने देख लिया, तीसरे व्यक्ति की ओर संकेत होता है। रूढ़ शब्द क्या होता है? तो देखो रूढ़ शब्द में ना किसी भी शब्द को यदि आप तोड़ोगे तो दोनों ही भाग से इसका अर्थ नहीं निकलना चाहिए। और यदि हम चारों ऑप्शन देखें है ना। तो चारों ही ऑप्शन में इसका आंसर हो जाएगा डी वाला पशु। पशु को यदि हम तोड़ेंगे तो ना प का अर्थ निकलेगा और ना शु का अर्थ निकलेगा, इसलिए इसका आंसर हो जाएगा पशु। वाचनालय में वाच का भी अर्थ है और नालय का भी कह सकते हैं, आलय का भी अर्थ है, वाचन का भी अर्थ है और आलय का भी अर्थ है, इसलिए ये ऑप्शन में नहीं होगा, ये आंसर नहीं होगा। समतल में सम का भी अर्थ है और तल, तल का भी अर्थ है, विद्यालय में विद्या का भी अर्थ है और आलय का भी अर्थ है, इसलिए ये रूढ़ में नहीं जाएगा। 144 नंबर का प्रश्न है, जनु जानो मनु मानु जैसे वाचक शब्द किस अलंकार में प्रयुक्त होते हैं? उपमा, उत्प्रेक्षा, यमक या विरोधाभास। तो देखो ये बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, इसे जरूर ध्यान में रखिएगा। अलंकार बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है आपके हर एग्जाम के लिए जिसमें हिंदी आती है। और जनु मनु मानो जानो मनु जो ये वाचक शब्द होते हैं ना, ये उत्प्रेक्षा अलंकार में आते हैं। ये वाचक शब्द एक तरह से पहचान होती है उत्प्रेक्षा अलंकार की। जहाँ उपमेय में उपमान की संभावना होती है वहाँ उत्प्रेक्षा अलंकार होता है और इसकी पहचान के लिए इन वाचक शब्दों का प्रयोग किया जाता है। या कह सकते हैं कि उत्प्रेक्षा अलंकार में वाचक शब्द के रूप में जनु मनु मानो जानो जन्हु मनु इव जैसे शब्दों का प्रयोग होता है। 145 नंबर पर आते हैं, कौन सा युग्म गलत है? अखिल, आका, स्वर्ण, चबाना, नृप्त, नप्रत, नई और मरीच मिर्च। तो इसका सही आंसर है नप्रत, नपत्र, और इसका जो लिखा है यहाँ पर तद्भव नाई, ये गलत है, बाकी सारे ही सही है। अखिल, आका, स्वर्ण, चबाना, मरीच, मिर्च, ठीक है। तत्सम तद्भव इसका जो परिवर्तित किया गया है ये बिल्कुल सही है, लेकिन नप्रत का नाई नहीं है, इसलिए ये हो जाएगा सी वाला आंसर। 146 नंबर का प्रश्न है, कर, बैठ, चल आदि धातु का प्रकार है। तो धातु का कौन सा प्रकार है? नाम धातु, मूल धातु, यौगिक धातु या प्रेरणार्थक धातु। अच्छा, धातु क्या होता है? तो धातु ना शब्द का मूल रूप होता है। क्या होता है? तो ये शब्द का मूल रूप होता है जिसमें कर, बैठ, चल, ये जो तीनों ही है ना, ये धातु, ये मूल धातु का प्रकार है, क्योंकि मूल धातु वह धातु होती है जो स्वतंत्र होती है, या कह सकते हैं ये किसी दूसरे प्रत्यय पर निर्भर नहीं करती। दूसरे प्रत्यय में भी केवल एक ही प्रत्यय आएगा, वो है ना प्रत्यय, ठीक है। ये स्वतंत्र होती है, किसी पर निर्भर नहीं करती है, और इसमें आता है कर, बैठ, चल, है ना, ये सारे ही उदाहरण इसमें आते हैं, इसलिए इसका आंसर हो जाएगा बी वाला। 147 नंबर पर आते हैं, अब मुझे किस प्रकार का सर्वनाम है? उत्तम पुरुष, मध्यम पुरुष, अन्य पुरुष या कोई नहीं। तो ये जो मुझे है ना, ये आता है उत्तम पुरुष के अंतर्गत। जैसे मैंने बोला मैं, मेरा, मुझे, मुझको, मुझसे, ये सभी किस में जाएंगे? उत्तम पुरुष में। और जहां दूसरे व्यक्ति की ओर संकेत होगा, जैसे तू, तेरा, तुझे, तुझको, तुझसे, तुझने, ये जो सारे शब्द है ना, ये जाते हैं मध्यम पुरुष में। और जहां पर तीसरे व्यक्ति की बात हो, जैसे ये, वे, यह, वह, इसका, उसका, इनका, उनका, ये सभी चले जाते हैं अन्य पुरुष में, ठीक है। लेकिन अभी केवल मुझे यानी मेरे की बात चल रही है, और ये किस में जाएगा फिर? उत्तम पुरुष में, यानी 147 का आंसर हो जाएगा ए वाला।
आते हैं प्रश्न नंबर 148, निम्नलिखित में से मध्य स्वर है बड़ा आ, छोटा आ, ओ या ए। तो मध्य स्वर जो होता है वह जीभ के मध्य भाग से बोला जाता है और इसमें कौन से उदाहरण आते हैं या इसमें कौन सा स्वर आता है, तो इसमें आता है छोटा आ। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, महत्वपूर्ण प्रश्न है ये। निम्नलिखित में से मध्य स्वर है तो मध्य स्वर है छोटा आ। प्रश्न नंबर 149 की तरफ आते हैं। निरोग का संधि विच्छेद, चार ऑप्शन दिए हैं और इसका आंसर है सेकंड वाला, निहि धन रोग, ना में छोटी की मात्रा आएगी। नियम यही कहता है, ध्यान से सुनिएगा, यदि विसर्ग के बाद, या ऐसा कहते हैं कि यदि विसर्ग के बाद रा हो तो उसमें होता क्या है ना कि जो मात्रा यहाँ पे छोटी की लगी ना नाम है उसको परिवर्तित करके बड़ी में लगा देते हैं, ठीक है। तो निरोग शब्द में यही हुआ है, विसर्ग के स्थान पर नामे क्या आनी चाहिए, नामे बड़ी की मात्रा आनी चाहिए। तो निरोग का सही संधि विच्छेद हो जाएगा सेकंड वाला निहिधन रोग। अब आते हैं आज के अंतिम प्रश्न की ओर, 150 नंबर का जो है, और इसका आंसर आपको देना है कमेंट बॉक्स में, ठीक है। तो मैं देखूंगी कितने लोगों ने, कितने स्टूडेंट्स ने सही आंसर दिया है। बाकी नेक्स्ट वीडियो में हम डिस्कस करेंगे उसका सही आंसर। मैं उस मकान में रहता हूँ जिसमें कभी गुरुजी पढ़ाते थे, ठीक है। मैं उस मकान में रहता हूँ जिसमें कभी गुरुजी पढ़ाते थे, ये वाक्य क्या है? सरल वाक्य, संयुक्त वाक्य, मिश्र वाक्य, इनमें क-, अ, कोई भी नहीं, इनमें से कोई भी नहीं। तो इसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में बताना रहेगा। बाकी नेक्स्ट वीडियो में मैं इसका आंसर ज़रूर डिस्कस करूंगी। आप सभी आंसर देते हैं, अच्छी बात है, आप सभी पढ़ाई कर रहे हैं, आपकी कंटिन्यू स्टडी चल रही है। दूसरी चीज़ कि आप वीडियो देखते हैं तो भाई इसे लाइक भी करा करो, शेयर करा करो अपने दोस्तों के साथ और उन्हें भी इन सारी चीज़ों के बारे में बताया करो कि 500 क्वेश्चन की एक सीरीज़ चल रही है जो कि जेल प्रहरी के लिए है स्पेशली, और बहुत ही सारे क्वेश्चन हम इसमें कवर कर रहे हैं, ठीक है। बाकी मैनेजमेंट की क्लास मैंने लास्ट वीडियो में भी बताया था, बस एक दो दिन में आपको मैनेजमेंट की मिल जाएगी। अ, तीन दिन मैनेजमेंट रहेगा और तीन दिन आपका hindi रहेगा, ऐसे करके हम इसका रेशो लेकर चलेंगे, है ना। सब्जेक्ट आपको सारे पढ़ाए जाएंगे तो टेंशन मत लेना। मैनेजमेंट और जेल प्रहरी में नहीं आती है तो कोई कंफ्यूज मत होना कि मैनेजमेंट जेल प्रहरी में आती है क्या। मैनेजमेंट का जो सब्जेक्ट है वो आता है आपके ग्रुप टू सब ग्रुप फोर यानी लेबर इंस्पेक्टर के एग्जाम, एग्जाम में, जो कि कैलेंडर में अभी दिया गया है, है ना। उसकी भी तैयारी करनी है हमको। बाकी वीडियो आप शेयर ज़रूर करा करो, देखने के बाद लाइक करा करो और चैनल को सब्सक्राइब करना नहीं भूलो यदि चैनल पे नहीं नए हो तो। बाकी मिलते हैं फिर हम नेक्स्ट वीडियो में और भी hindi के क्वेश्चंस के साथ।